आज से यूपी चुनाव के लिए प्रधानमंत्री मोदी चुनाव प्रचार करेंगे। आज वर्चुअली पांच जिलों को संबोधित प्रधानमंत्री मोदी करेंगे। इक्कीस विधानसभा सीटों पर प्रधानमंत्री की चौपाल लगेगी। पहले चरण की सीटों पर प्रधानमंत्री मोदी का कार्यक्रम होने वाला है। जिन जिलों में आज प्रधानमंत्री की वर्चुअल चौपाल होनी है उनमें सहारनपुर, शामली, मुजफ्फरनगर, बागपत और गौतम बुद्ध नगर शामिल है। इन सभी जिलों की विधानसभा सीटों पर एल ई डी वैन के जरिए वर्चुअल संबोधन का प्रसार किया जाएगा। तो जहां एक तरफ बीजेपी के तमाम दिग्गज नेता डोर टू डोर प्रचार कर रहे हैं, वहीं प्रधानमंत्री मोदी अब वर्चुअली चुनाव प्रचार की कमान संभालेंगे। पहले चरण के मतदाताओं को संबोधित करेंगे। खासतौर पर पांच जिलों की जो इक्कीस विधानसभा सीट है उनके मतदाताओं को संबोधित करेंगे। लाखों कार्यकर्ताओं को प्रधानमंत्री मोदी का ये संबोधन होगा जो कार्यकर्ता सुनेंगे। पहले चरण की सीटों पर प्रधानमंत्री मोदी का ये कार्यक्रम है। जिन जिलों में आज प्रधानमंत्री की वर्चुअल चौपाल होनी है उनमें सहारनपुर, शामली, मुजफ्फरनगर, बागपत और गौतम बुद्ध नगर शामिल हैं। ये सभी वो जिले हैं जहां पर पहले चरण में मतदान होना है। एल ई डी वैन के जरिए वर्चुअल संबोधन का प्रचार प्रसार किया जाएगा और इसके लिए खास तौर पर एक स्टूडियो भी तैयार किया गया है जो आप टेलीविजन स्क्रीन पर देख पाएंगे। सात हजार आठ सौ अठहत्तर पोलिंग बूथों पर विशेष कार्यक्रम ये रहने वाला है। पहले चरण के मतदाताओं को प्रधानमंत्री मोदी संबोधित करेंगे। वर्चुअल चौपाल के जरिए संबोधन का कार्यक्रम प्रधानमंत्री का रहने वाला है। हजारों लोगों को एक साथ प्रधानमंत्री मोदी आज वर्चुअली संबोधित कर, कर पाएंगे। तो दो तस्वीरें लगातार आपको हम दिखा रहे हैं। प्रधानमंत्री मोदी वर्चुअल रैली करेंगे, एक साथ हजारों लोगों को संबोधित कर पाएंगे। और दूसरी तस्वीर उस स्टूडियो की तस्वीर है जहां से प्रधानमंत्री मोदी का ये संबोधन रहने वाला है। और ज्यादा जानकारी के साथ हमारे संवाददाता शैलेश अरोड़ा लखनऊ से हमारे साथ जुड़ गए हैं, सनुज शर्मा बागपत से हमारे साथ जुड़ गए हैं और बलराम पांडे ग्रेटर नोएडा से हमारे पास जुड़ गए हैं। सबसे पहले शैलेश आप ही का रुख करते हैं। प्रदेश भाजपा कार्यालय पर आप मौजूद हैं, वहां पर एक स्टूडियो भी तैयार किया गया है। अगर मुमकिन हो तो स्टूडियो की तस्वीर जरा दिखाएं और बताएं किस तरीके से वहां से वर्चुअली संवाद प्रधानमंत्री मोदी करेंगे।
गुंजन, बिल्कुल निश्चित रूप से हम भाजपा कार्यालय पर हैं, लेकिन अभी जो स्टूडियो की अगर हम बात करते हैं जो वर्चुअल रैली के लिए बनाया गया वो अभी बंद है और यहाँ तक कि उस फ्लोर पर जाने के लिए जो रास्ता है उस पर भी अभी फिलहाल ताला लगा हुआ है।
हम्म
वहाँ पर अभी जाने किसी को अनुमति नहीं दी जा रही है। इस समय थोड़ी देर के बाद वो स्टूडियो खोला जाएगा। तैयारी कल ही पूरी कर ली गई थी इस वर्चुअल रैली की और आपको बताएं कि ये जो वर्चुअल रैली होनी है इसके लिए तैयारी आज से नहीं है, ये कई दिन पहले से शुरू कर दी गई थी। और यहाँ पर जब चार सौ तीन विधानसभाओं के लिए भाजपा ने अपने एल ई डी वैन रवाना किए थे तभी हमने इस बात को बताया था अपने दर्शकों को कि अब इन एल ई डी वैन का इस्तेमाल जो है वो जो भाजपा के शीर्ष नेता है उनकी वर्चुअल रैली के लिए भी किया जाएगा। पहले चर्चा थी कि पच्चीस जनवरी को इसकी शुरुआत होगी, लेकिन कुछ कारणवश तब इसकी शुरुआत नहीं हुई और अब आज से इनकी शुरुआत होगी। PM Modi खुद जो है चुनावी जो रैली है उसको संबोधित करेंगे। इक्कीस विधानसभा सीटें हैं इन पांच जिलों की, जहां हम बात कर रहे हैं मुजफ्फरनगर, शामली, बागपत, गौतम बुद्ध नगर, सहारनपुर। तो यहाँ की इक्कीस विधानसभा सीटें हैं और इनमें अट्ठानवे जगह पर एल ई डी वैन लगाई गई हैं। और देखिए जो निर्वाचन आयोग के निर्देश हैं वहां उसके अनुसार हर एल ई डी वैन यानी एक जगह पर अधिकतम पाँच सौ लोग हो सकते हैं।
हम्म
तो अगर हम इस पूरे कैलकुलेशन को देखें तो इन अट्ठानवे जगह पर जब पाँच सौ लोग जुटेंगे तो उनचास हजार लोग तो देखिए सीधे तौर पर एल ई डी वैन के माध्यम से यहाँ पर जुटेंगे। दूसरी चीज अगर हम बात करते हैं, जैसा अभी आपने बताया अठहत्तर सौ अठहत्तर यानी सात हजार आठ सौ अठहत्तर जो बूथ है वहां पर भी व्यवस्था की गई है। जो बूथ अध्यक्ष है, जो पन्ना प्रमुख है, वो सभी लोग वहां पर रहेंगे। इसके अलावा इन पांच जिलों की जो विधानसभा सीटें हैं यहाँ पर अलग अलग लोगों को स्मार्टफोन जिनके पास है उनको वीडियो के लिए, इस रैली को देखने के लिए लिंक भी भेजे गए हैं अलग अलग माध्यम से। यानी आप ये समझिए अगर इन सारे आंकड़ों को जोड़ लीजिए तो उनचास हजार लोग हो गए एल ई डी वैन्स के माध्यम से, इसके बाद अठहत्तर सौ अठहत्तर बूथ पर लोग हो गए, प्लस मोबाइल, यानी लाखों लोग इस रैली में जुड़ जाएंगे।
हम्म
इस तरह से अगर आप देखिए तो यानी एक जो फिजिकल रैली होती है जिस तरह से अगर हम बात करें तो हजारों की संख्या में लोग होते हैं, अगर भीड़ की बात करें लाख दो लाख इस तरह होते हैं। लेकिन इस वर्चुअल रैली को इतना भव्य बनाने की तैयारी की है बीजेपी ने।
बिल्कुल शैलेश, वर्चुअली भी लोगों को जोड़ने की पूरी तैयारी भारतीय जनता पार्टी ने कर ली है और प्रधानमंत्री की रैली को हजारों लोग एक साथ सुन पाएंगे।